Welcome to another video on the channel Exploring Literature with Emmi. In today's video, I will be discussing about three unities. So let's get started. इनको three unities भी कह सकते हैं, क्लासिकल unities भी कह सकते हैं और एरिस्टोटेलियन unities भी कहते हैं। तीन तरह की unities हैं, unity of time, unity of place and unity of action. ये जो three unities हैं they are derived from Aristotle's poetics. Aristotle ने जो poetics लिखी थी वहाँ से जो है ये three unities जो हैं ये डिराइव हुई हैं। Aristotle ने सिर्फ unity of action की बात की थी और फिर क्या हुआ कि इन three unities को 1570 में एक इटालियन ह्यूमैनिस्ट थे जिनका नाम था लोडोविको कैस्टेलवेट्रो, उन्होंने जब Aristotle की poetics की इंटरप्रिटेशन की तो उस वक्त इन्होंने इन three unities को जो है वो रीडिफाइन किया। They are also referred as Aristotelian rules for dramatic structure. हम सबसे पहले बात करें unity of time के बारे में। Unity of time से क्या मुराद है कि प्ले के जो action है उसको 24 आवर्स के अंदर अंदर कंप्लीट होना चाहिए, यानी प्ले का जो action है that should uh, be uh, consisting of only one day, that should be the story of one day, that should be complete in a single revolution of sun. ठीक है, नेक्स्ट क्या है, इसकी वजह क्या है, क्योंकि ट्रेजिडी को जो है वो परफॉर्म किया जाता है, ठीक है, इसलिए स्पेक्टेटर जो है वो three आवर्स के ड्रामा में जो है ऐसी स्टोरी पर बिलीव ही नहीं कर सकता जो कि बहुत सारे दिनों या सालों पर मुश्तमिल हो। अगर स्पेक्टेटर को action की रियलिटी पर ही यकीन नहीं होगा तो ट्रेजिडी जो है उसका प्रॉपर इफेक्ट नहीं होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे unity of place के बारे में। Unity of place का क्या मतलब है कि the action of the play should take place in one location in single physical place. एक ही वक्त पर एक से ज़्यादा जगहों को प्रेजेंट नहीं करना चाहिए। क्यों, इसकी क्या वजह है, क्योंकि ट्रेजेडी को जो है वो परफॉर्म किया जाता था तो अगर नई जगह दिखाई जाती तो स्टेज को जो है दोबारा से जो है उसकी सेटिंग को जो है वो चेंज करना पड़ता और उस सेटिंग के चेंज करने के लिए जो है वो ब्रेक लेना पड़ता और जो हमारी ड्रामा है उसके अंदर जो है वो ब्रेक आ जाता। तो इस तरह से जो ट्रेजेडी है या जो हमारा प्ले है वो अपना इफेक्ट जो है वो लूज़ कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है unity of action. Unity of action क्या है कि प्ले में जो है एक मेन प्लॉट होना चाहिए जिसमें बहुत कम या फिर कोई सब प्लॉट ना हो। ठीक है, यानी मेन जो फोकस है वो एक ही किसी action पर, एक ही जो है वो चीज़ पर होना चाहिए, यानी एक ही मेन प्लॉट हो। और अगर सब प्लॉट हो तो मेन प्लॉट की डेवलपमेंट के लिए हो। ठीक है, और जो प्लॉट है हमारा उसकी प्रॉपर बिगिनिंग होनी चाहिए, मिडल होना चाहिए और प्रॉपर एंडिंग होनी चाहिए। ठीक है, अगर अब मैं आपको इन तीनों unities की एग्जांपल दूं तो Oedipus Rex is the best example, ठीक है, जिसमें तीनों unities को जो है वो शो किया गया है।
फॉर एग्जांपल अगर हम unity ऑफ place की बात करते हैं तो जो हमारा ड्रामा है Oedipus Rex that has been performed in the front of Oedipus palace, ठीक है, एडिपस का जो पैलेस था उसके गेट के सामने जो है सारी परफॉर्मेंस हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम unity ऑफ action की बात करें तो whole of the drama revolves around the identity of the Oedipus, ठीक है, एडिपस की आइडेंटिटी को ढूंढने पर सारा ड्रामा जो है वो रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। अगर हम unity ऑफ Time की बात करें तो it is the story of the last day of Oedipus Rex. तो इस तरह से ये जो ड्रामा है एडिपस रेक्स ये इन तीनों तीनों unities को जो है वो फॉलो करता है। अब बाकी लोगों ने क्या किया उनके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ड्राइडन जो है वो इन तीन unities को फेवर नहीं करता। बेन जॉनसन जो है वो क्या कहता है कि three unities के जो ग्रीक कॉन्सेप्ट है उसको उसने सपोर्ट किया है बेन जॉनसन ने। और डॉक्टर जॉनसन जो है वो कहते हैं कि ये ज़रूरी है, ये जो तीन unities हैं ये ज़रूरी हैं, लेकिन इन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करना जो है वो प्ले जो है हमारा उसको कंट्रोवर्शियल जो है वो बना देता है, उसको जो है वो कन्वेंशनल बना देता है, ठीक है। अब जिस तरह हमारे पास शेक्सपियर है, शेक्सपियर ने unity ऑफ Time और unity ऑफ place को जो है वो अवॉइड किया है, उसने सिर्फ unity ऑफ action को जो है वो फॉलो किया है। शेक्सपियर का एक प्ले है जिसके अंदर उसने हमें जो है सोलह साल आगे की जो स्टोरी है वो बताई है और वो अचानक से सोलह साल बाद की स्टोरी पर जो है वो जंप कर जाता है, ठीक है। तो इस तरह बहुत से लोग हैं जिन्होंने जो है three unities को फॉलो नहीं किया, कुछ लोगों ने जो है वो फॉलो किया है। So this was all about the three unities. I hope it's clear. Like and share the video and don't forget to subscribe the channel.